हम लखनऊ की नवाबी कोठियों पर बात कर रहे थे, लेकिन इसी दौरान बाजार में आमों की बहार आ चुकी है। तो चलिए आज हम लखनऊ के नवाबी शौक आम के इतिहास पर बात करते हैं। लखनऊ में दशहरी आम की स्थापना अब्दुल हमीद खान कंधारी ने की थी। उन्हें बाबा-ए-अम्बा के नाम से भी जाना जाता था। 18वीं शताब्दी में दशेरी जैसा आम सबसे पहले लखनऊ के नवाब शूजा-उद-दौला के बगीचों में दिखाई दिया। अब्दुल हमीद खान कंधारी ने आम के इस पौधे को ग्राफ्ट किया और विशेष उपचार दिया। परिणामस्वरूप दशहरी आम का उत्पाद शुरू हुआ। पहला पौधा लखनऊ में काकोरी के पास मलीहाबाद के दशहरी गांव में पाया गया था, इसीलिए इसका नाम दशहरी पड़ा। इसका स्वाद और सुगंध बेजोड़ है। ये साल था 1824 था, जब पठानों ने मलिहाबाद में बसना शुरू किया। बाद में मलिहाबाद दशहरी आम के संस्थापक पठान के पोते प्रसिद्ध शायर जोश मलिहाबादी व दशहरी आम के लिए विश्व प्रसिद्ध हुआ। जोश मलिहाबादी फर्रुखाबाद के कायमगंज वासी ही थे। बाद में वे मलिहाबाद स्थानांतरित हो गए थे। लखनऊ के नवाबी दौर में चारों ओर बसे शहर फैजाबाद, रायबरेली, हरदोई, फर्रुखाबाद आदि आम के बागों की हरियाली तले ढके हुए शहर थे। सांडी, बिलग्राम व फर्रुखाबाद में सातनपुर में ऐसे बाग थे जिनमें एक एक लाख आम के देशी व कलमी पेड़ थे। इन्हें लखपेड़ा बाग के नाम से जाना जाता था। मई जून से आमों की आमद शुरू होते ही दूर दराज के नवाब व उनकी बेगमें यहाँ आमों का मजा लेने आते। शायर मिर्जा गालिब, मीर, शोज जैसे प्रसिद्ध शायर विशेष तौर पर आम की दावत के लिए आमंत्रित किए गए थे। कन्नौज में शेर शाह सूरी से हारने के बाद हुमायूं भागते हुए पास के एक गांव में रुका, जहां उसने बागों के आम चूसकर मजा चखा। बाद में उस आम का नाम ही चौसा पड़ गया। चौसा गांव आज भी मौजूद है। उस समय आम की लगभग सात हजार किस्में उपलब्ध थीं, लेकिन आज लगभग 700 किस्में ही बची है। इनमें मुगलों द्वारा प्रदत्त विशेष किस्में भी शामिल है। आमों की किस्मों के नाम फलों की खुशबू व स्वाद के अनुसार रखे गए थे, जैसे आड़ू आम, जिसका आकार, गूदा, महक व स्वाद आड़ू जैसा होता। छोटी सी मेवा आमिन, महक व स्वाद में मेवा जैसी होती। आम की दावतों में छक जाने के बाद सोया आम चूसा जाता, जिसका स्वाद व महक बिल्कुल सोया सा होता, खाया पिया सब पचा देता। ये आम अब प्रायः लुप्त हो चुके हैं। दशहरी सभी आमों का राजा तब भी था और आज भी है।
लंगड़ा, बम्बई, सुफैदा, तोतापरी आदि आम की अनेकों वैरायटी आज भी मार्केट में उपलब्ध है। इनमें एक आम की किस्म ऐसी है, जिनका नामकरण फर्रुखाबाद में ही हुआ। ये है गोला आम। आम की दूसरी किस्म गोला का नामकरण हयात बाग में नवाब मोहम्मद खान बंगश द्वारा लगाए गए एक आम के पेड़ के कारण पड़ा, जिसकी उत्कृष्ट सुगंध, गोल रसदार बनावट और गर्म मीठा स्वाद सभी को भाता। हयात बाग के गोला आम मोहम्मदी के नवाब हकीम महंदी अली खान को भी बहुत पसंद आए। आमों में आयुर्वेदिक गुणों के कारण घर घर में अचार डालने की प्रथा आज भी चल रही है। मैंगो juice घर घर का पसंदीदा पेय बन चुका है। आम का पन्ना न केवल घरों में बल्कि गर्मियों में हर नुक्कड़ पर बिकने वाला शुद्ध भारतीय पेय बन चुका है।